हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे, मस्त होंगे, बेहतर होंगे। बच्चों, 12th के बाद हमें क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए, किस फील्ड में जाएं, इसका निर्णय आप जिस प्रकार से करेंगे आपका भविष्य वैसा ही तय होगा। क्योंकि अभी तक तो आपका एक निश्चित लाइन रहता है, एक निश्चित डायरेक्शन रहता है कि नाइन्थ के बाद टेंथ, टेंथ के बाद इलेवेंथ, फिर ट्वेल्थ। यहां तक तो ठीक है, चीजें क्लियर थी। पूरा गर्मी खेल कूद के आपने बर्बाद कर दिया, जुलाई से पढ़ना शुरू किया, फिर हमने एक क्लास पढ़ लिया, फिर ये चलता हुआ एक निश्चित डायरेक्शन रहता है। यहां तक किसी को परेशानी नहीं होती। लेकिन 12th के बाद आप कैरियर के लिए क्या चूज करते हैं वो निर्णय कर रखता है आपके जीवन में, क्योंकि यहां से ना फिर आप वापस नहीं लौट सकते। आप यदि जिस फील्ड में चले गए वापस लौटेंगे तो फिर आपका डबल नुकसान होने वाला है। इसलिए 12th के बाद सोच समझ करके आप निर्णय लें कि हमें करना क्या है, हमें किस फील्ड में जाना है, क्या तैयारी करना है, हमारे पास कितना ऑप्शन है। क्योंकि एक बेहतर कोर्स करने के लिए, एक अच्छे पदों में जाने के लिए हमें समय के साथ-साथ कहीं ना कहीं पैसों की भी जरूरत होती है। वो सब चीजों को देख करके आप अपने कैरियर के बारे में सोचें। जैसे कोई बच्चा चाहता है कि हम यूपीएससी की तैयारी करेंगे, तो इसके लिए थोड़ा सा लॉन्ग पीरियड होना चाहिए आपके पास, मतलब एक लंबा समय होना चाहिए, साथ में आपके पास पैसे भी होने चाहिए। आप कहोगे सर आप पैसे की बात करते हो और गरीब से गरीब बच्चा भी यूपीएससी फाइट करता, बिल्कुल करता है, मैं नहीं कहता। लेकिन भाई साहब एक चीज और भी तो समझो, आप लोग ग्रेजुएशन करोगे 3 साल यूं आसानी से, उसमें भी पैसे लगेंगे। और आज के डेट में आप देख लो कि यदि 100 बच्चा मान लीजिए यूपीएससी में जा रहा है तो सिलेक्शन 100 में से एक का नहीं हो पाता है, हजारों में किसी एक बच्चे का होता है। मतलब 1000 बच्चा जब पेपर देता है उसमें से एक बच्चा सेलेक्ट होता है। और आप लोगों को मैं बता दूं कि मान लीजिए 100 बच्चे सेलेक्ट हुए, उसमें से लगभग 95 बच्चे कोचिंग वाले ही सेलेक्ट होते हैं। 5% ऐसे कुछ होंगे जुजवी, लेकिन फिर भी वो कहीं ना कहीं से कोचिंग किए रहते हैं। तो कोचिंग का फीस जो होता है थोड़ा सा लंबा होता है। अब आप जाओगे कहीं 1.5 लाख, कहीं 2 लाख, कहीं 3 लाख, कहीं 4 लाख, कहीं 5 लाख, ऐसी बड़ी बड़ी कोचिंगों की फीस होती है। जब तक आप बेहतर शिक्षा नहीं पाओगे, एक गांव से उठा हुआ बच्चा, गांव में पढ़ाई का स्तर आप कितना है आप समझ सकते हैं। खासतौर से मैं तो एमपी की बात करता हूं, ऐसा नहीं कि गांव का बच्चा टॉपर नहीं होता, लेकिन आप देखो ना गवर्नमेंट स्कूल के हालात देखो, सब कुछ प्राइवेट, प्राइवेट के हिसाब से चल रहा है, खत्म कहानी।
टीचर भी पर्याप्त नहीं है, पांचवी तक का तो सिस्टम ही खत्म है। तो मैं उस स्तर से बात कर रहा हूं। तो आप कैरियर को देखते हुए जैसे जिस भी रास्ते पर आप जाना चाहते हैं उसको थोड़ा सा गहन अध्ययन करें कि हम इस फील्ड में जाना चाहते हैं तो हमें क्या-क्या करना पड़ेगा, कितना समय लग सकता है, ये चीजें हैं। आपको आपके परिवार के लोग कहेंगे कि हम अपने बेटे को डॉक्टर बनाना चाहते हैं या बोलेंगे इंजीनियर बनाना चाहते हैं, और आपका उद्देश्य है कि हमें एक अच्छा उद्यमी बनना है या उद्योगपति बनना है, या कि आपको ऐसा लग रहा होगा कि हमें अपना एक नया बिजनेस खड़े करना है, हम खुद के मालिक बनना चाहते हैं। कहने का मतलब, या कि आपको कोई एक ऐसा जॉब चाहिए जैसे बैंकिंग का चाहिए, रेलवे का चाहिए, और आपको बोल दिया गया कि आप टीचर लाइन पर चले जाओ, तो फिर आपका वहां से कैरियर समाप्त हो जाता है। इसके पीछे रीजन है, क्योंकि आप जिस फील्ड में जाना चाहते हैं उस फील्ड में ना जा करके आप उस फील्ड को चूज कर लिए हैं जहां आपका इंटरेस्ट नहीं है, और जब उस फील्ड के लिए आपका इंटरेस्ट नहीं रहता तो आप उस पे सफल नहीं हो सकते। ये लिख के ले लीजिए हंड्रेड परसेंट। इसलिए 12th के बाद आपको जितने लोग भी मिलेंगे सब लोग ज्ञान इतना अच्छे से देंगे, भले उसके बारे में वो जानकारी ना रखते हो, लेकिन आपको किस फील्ड में जाना है ये स्वयं निर्णय लेना होगा। स्वयं अंदर से दिल से ये आजमाना हो कि हमारे पास कैपेसिटी कितना है, क्या वास्तविक रूप से हम बैंकिंग में जाना चाहते हैं तो क्या हम उतना पढ़ाई कर सकते हैं, उतना मेहनत कर सकते हैं, या कि हम यूपीएससी की तैयारी करना चाहते हैं तो उस फील्ड में हम कूदने से पहले यह सोच लें कि हम क्या इस फील्ड के लायक हैं। आपको अपने नॉलेज के बारे में खुद आइडिया रहता है। हम यदि कह दें आपको कि सीधा आप यूपीएससी की तैयारी शुरू कर दो अभी से, तो ये गलत है, क्योंकि हम आपको कैसे पहचानेंगे, ये आप खुद पहचान पाओगे कि आपका कैपेसिटी कितना है, पढ़ने की क्षमता कितनी है, आपने अभी तक पढ़ा तो कितना है आपको याद है, ये आप खुद निर्णय कर सकते हो। लेकिन हाँ, सब चीज तो ठीक है, मैंने कहा कि भाई आपको, आप अपने हिसाब से क्या बनना है, किस फील्ड में जाना है, ये स्वयं निर्णय करोगे तब हो पाएगा। अब कहोगे सर कि आप कुछ तो बताइए, तो आप लोग बता देना कि आप रेलवे में जाना चाहते हैं तो क्राइटेरिया क्या है, टीचर बनना चाहते हैं तो क्राइटेरिया क्या है, यूपीएससी क्रैक करना चाहते हैं तो आपका क्राइटेरिया, एमपीपीएससी, एमपीएसआई, कांस्टेबल, बहुत सारे जॉब्स, जॉब्स होते हैं, बैंकिंग में जाना चाहते हैं तो ये आपका जो भी टारगेट रहेगा उस पर बताना, उस पर मैं सेपरेट वीडियो दे दूंगा, क्योंकि इस साल बिजी होने के कारण ये सारा वीडियोज नहीं आ पाया। पिछले साल मैंने प्रोवाइड किया था, लेकिन कुछ नए चीजें बदल जाती है, सिलेबस भी बदलता है, तो उस पर मैं वीडियो बना दूंगा, वो आप बिल्कुल निश्चिंत रहें। बस आप लोग बताना कि इस टॉपिक पर वीडियो चाहिए।
लेकिन अभी ये मुख्य रूप से यहाँ पे ना ये कैरियर के ऊपर है बच्चों, ये आपके भविष्य की बात है, भविष्य का सवाल, ऐसा कोई आपको नहीं बता। मैं उन चीजों में बिलीव नहीं करता हूं कि नहीं नहीं जहां फायदा मेरे को ना वो आप बता दो, खत्म कहानी। कुछ तो टीचर ऐसे होंगे कि आपको सजेशन करेंगे कि यहां से आप ये नर्सिंग कॉलेज से कर लो, आप यहां से पीपीटी कर लो, प्राइवेट कॉलेज से बीई कर लो, ऐसा भी लोग प्रलोभन देते हैं लोगों को, दस दस हजार पंद्रह पंद्रह हजार वहां से मिलता भी है। ऐसे तो कई सारे गवर्नमेंट टीचर भी हो जाते हैं थोड़ा सा दो पैसे के लालच में कि अपने भी स्कूल के बच्चों को बोलते हैं कि ये पेपर दे लो, ला, लास्ट में प्राइवेट कॉलेज में जाकर एडमिशन ले लेना। तो वो सब चीजों को आपको थोड़ा सा ये सोच समझ के रहना है कि ऐसा नहीं है कि किसी को आप बहुत ही आदर्श मानते हो, उन्होंने ये कह दिया कि ऐसा कर ही लेना तो आपको जाओ, भले ही उसमें आपका इंटरेस्ट ना हो, ये चीज है। अब कुछ बच्चे हमेशा कहते हैं कि सर हम 12th के बाद जैसे नीट की तैयारी करना चाहते हैं, जेई की तैयारी करना चाहते हैं, तो क्या हम ड्राफ्ट ले लें? तो आप लोगों को मैं एक चीज बता देना चाहता हूं कि 12th के बाद आपको किसी भी साल का ड्रॉप नहीं लेना, भले ही चाहे प्राइवेट से आप कोई कोर्स करें, जैसे आप बहुत से कई सारे कोर्स कर सकते हो ना, तो उससे भी आप कोर्स कर सकते हो, डीएड कर सकते हो, डीएलएड जिसे बोलते हैं, बीएससी कर सकते हो, बीए कर सकते हो, बीकॉम कर सकते हो, ऐसे कई सारे छोटे-मोटे कोर्स होते हैं, कंप्यूटर कोर्स होता है जो आपकी स्किल को बढ़ाता है। ये सारी छोटी-छोटी कोर्सेज आप कर सकते हो। क्यों? क्योंकि आपको यदि वास्तविक रूप से नॉलेज होगा तो आप 2 साल 3 साल समय नहीं लगेगा और 1 साल में निकल जाएगा। नहीं तो आप समझ लो मेला लाइन लगा हुआ है, नीट जे डबल ई के लिए मेला लगा हुआ, भीड़ है, उस भीड़ में जो यूनिक होगा वही आगे चलकर निकलता है। जो मेहनत करता हो वास्तविक रूप से अंदर कैपेसिटी यानी अपने अंदर क्षमता रखता हो कि हम ऐसा कर सकते हैं, जुनून जिसके अंदर हो, जज्बा होता है कि हम ऐसा करना है, वही उस चीज को कर सकता है। अभी हम दैनिक जीवन के एक मूलभूत चीजों के बारे में तो चर्चा किए ही नहीं है। मुख्य रूप से जो फैक्ट है जो हम आज लेकर आए कि आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं, किसी भी फील्ड में जा रहे हैं, लेकिन बच्चों हर चीज के दो पहलू होते हैं। आप मान लीजिए इंजीनियर बनना चाहते हैं, आप खूब प्रयास कर रहे हैं, खूब तैयारी कर रहे हैं, लेकिन उसके दो पहलू हैं। 90% चांस है कि आप हो जाएंगे, लेकिन 10% चांस ऐसा भी है कि आप नहीं होंगे। आप रेलवे की तैयारी कर रहे हैं, वैकेंसी आती है 10,000 15,000, बच्चे तैयारी करते हुए 10 लाख 15 लाख पेपर देते हैं, तो उसमें 10% चांस होता है होने का, 90% चांस होता है ना होने का। तो इसके लिए आपको एक बैकअप प्लान रखना होगा। बैकअप प्लान का मतलब क्या है सर? बैकअप प्लान का मतलब यह है कि जैसे आप लोग सोचोगे कि हम केवल गवर्नमेंट जॉब करना चाहते हैं, हर बच्चा सोच रहा है, 100 का 100 बच्चा सोच रहा है, और पोस्ट केवल 5 आ रही है, तो 95 बच्चा तो गवर्नमेंट जॉब नहीं पाएगा ना, वो तो कुछ ना कुछ और करेगा। तो उसके लिए एक आपको बैकअप प्लान रखना होता है। दो पहलू होते हैं, हर सिक-, हर सिक्के के दो पहलू। ऐसे ही जीवन में दोनों पहलू, जैसे आप किसी चीज का तैयारी कर रहे हैं तो 10% चांस, मैं तो कहूँगा 10% चांस रहता है कि होने का, 90% फेल होने का चांस रहता है, क्योंकि कारण है ना, क्योंकि पोस्ट ही इतनी ज्यादा नहीं आती जिससे कि आप लोग, जैसे मान लीजिए टीचर की ही वैकेंसी देखो एमपी में तो 10 साल में आता है, वो भी उतना नहीं आता। आजकल देखते हो पूरे गेस्ट टीचर पढ़ाई करवा रहे हैं, उनको एकदम मजदूरी जैसे 300-400 रुपए पड़ता है, उस हिसाब से वो बेचारे मेहनत कर रहे हैं गेस्ट टीचर में। तो हर चीज में हमारी जो सरकार भी है ना, तो अभी पूरा प्राइवेटीकरण, मतलब हर चीज में प्राइवेट, रेलवे हो प्राइवेट, वायुयान हो प्राइवेट, शिक्षा विभाग हो चलो प्राइवेट को बढ़ावा दे रहा है। तो ऐसे में आपका एक फिक्स है कि भाई हम सरकारी नौकरी की तैयारी करना चाहते हैं, लेकिन यहाँ पे हमारे पास बैकअप प्लान होना चाहिए, सेकंड ऑप्शन, ताकि यदि हमारा उस फील्ड में ना हो सके तो हमारे पास दूसरा ऑप्शन है। और वो ऑप्शन क्या हो सकते हैं? आपका स्किल। हर एक व्यक्ति के पास कोई ना कोई स्किल होता है, चाहे भले वो चाहे मान लीजिए कंप्यूटर के क्षेत्र में हो, चाहे लिखने के क्षेत्र में हो, पढ़ाने का स्किल हो, या संगीत का स्किल हो, खेल का स्किल हो, किसी भी फील्ड का, या सोशल मीडिया के बारे में थोड़ा सा स्किल। आज के डेट में तो हर एक, हर एक बंदा सोशल मीडिया के बारे में जानता है और उसमें से पैसे भी कमाता है। आज हमें आप देख पा रहे हैं, हमें सुन पा रहे हैं, तो ये सोशल मीडिया का ही देना, हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है। न-, नौकरी मिला मिलाया छूट गया हमारा, ये गवर्नमेंट की देन है। अब तैयारी भी करते हैं लेकिन इधर पढ़ाते कुछ और है, वहां आता कुछ और है। तो एक साइड प्लान होना चाहिए जीवन में। जैसे कोचिंग हमारा एक साइड प्लान था कि नौकरी नहीं मिलेगा तो पढ़ाने का स्किल है तो पढ़ाते रहेंगे। ऐसे आपके अंदर भी कि हम कंप्यूटर स्किल, मतलब कंप्यूटर के बारे में इतना अच्छा बेहतर जानकारी रखेंगे कि कहीं भी आपको जॉब मिल जाए। कंप्यूटर से संबंधित यदि आपके पास जानकारी है तो हर एक फील्ड में कंप्यूटर के बिना कोई काम नहीं होता है। आप कहीं पे छोटा सा एक दुकान भी यदि बाद में भविष्य में डाल दोगे तो उसमें से आपका इनकम होगा। मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि एक साइड प्लान होना चाहिए। बहुत लोगों को आप लोगों ने देखा होगा कि इतने अच्छे टॉपर्स, इतने अच्छे पढ़ाई करके लास्ट में उनकी नौकरी नहीं लगती, एक छोटा मोटा बिजनेस स्टार्ट करते हैं। तो ये साइड प्लान होना चाहिए। तो आप तैयारी एक साइड है, पढ़ाई एक साइड है, लेकिन 12th के बाद आपके जीवन में एक ये भी होना चाहिए स्किल कि हमारे पास ये स्किल है, इसको हमको खत्म नहीं करना है। आप रेस करते हैं, दौड़ते हैं, तो आपको वो दौड़ना बंद नहीं करना है। आप खेलते हैं, यदि अच्छा आपका उसमें पकड़ है तो उसको बंद नहीं करना है। आप सिंगिंग करते हैं उसको गाइए, ऐसा नहीं है कि कहीं ना कहीं हर एक चीज से रोजगार है। आज एमपी में, चाहे आप भारत में, चाहे दुनिया में कहीं भी देख लो, जिस बंदे से जो भी बनता है उससे वो दो पैसे कमा सकता है, हर चीज बिकता है।
आपका ज्ञान है तो उसकी कीमत डबल है। जो मेहनत करने वाला मिट्टी से बर्तन बना के बेच सकता है, तो आप सोचो, आज ऑनलाइन कंडे बिकते हैं, गोबर से जो उपला बनता है, गाय का मूत्र बिकता है। तो स्किल होना चाहिए आपके अंदर, स्किल, वो स्किल आपको डेवलप करना जो आपके अंदर है, वो आपको ही पता चलेगा कि किस के बारे में हमारे पास स्किल है। तो ये सब बातें करना जरूरी आपके साथ क्यों बच्चों? आप सोचोगे टाइम पास नहीं यार, ये बहुत समय निकाल कर आपके पास आया हूं। ये सब आप लोगों को समझना जरूरी है भविष्य के बारे में, और ये वीडियो सबको शेयर करना। और भी आपको बहुत सारे मैं स्किल्स बताऊंगा जिन पर आपको डाउट हो बताना, मैं वीडियोज दे दूंगा। अब यह है कि तुरंत तो नहीं आएगा, धीरे-धीरे करके मैं आपको वीडियोज प्रोवाइड करूंगा। लेकिन बच्चों आप लोगों को सोच समझ करके सही गाइडेंस वाले व्यक्ति के पास पहुंचना, नहीं तो पता चला कुछ और आपको कह दे, कुछ और करने लग जाओ तो आपका भविष्य बर्बाद हो जाए। मैं तो दिल से जो भी बातें करता हूं यार, तो मतलब अपना मानकर, अपनत्व के भावना से बात करता हूं, क्योंकि हर फील्ड में जाना अच्छा है या नहीं है उस पर थोड़ा सोच विचार कर करना चाहिए। और आपकी भविष्य की बात है यार, भविष्य की बात है। जैसे मुझे जब मैं 12th Class के बाद मुझे इंजीनियरिंग करना पसंद नहीं था, लेकिन उस समय पे आज से 10 साल पहले बहुत ज्यादा होड़ लगी थी। आज के डेट में तो वो होड़ नहीं है, अब प्राइवेट इंजीनियर जो बनते थे उतने बहुत ज्यादा कॉलेज है, अब कुछ तो बंद, बंद भी हो गए। तो होड़ लगी थी, बस 12th का रिजल्ट पास, भाई 12th का रिजल्ट दे दो, पास हो ना, कोई पेपर ऊपर नहीं, चलो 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 लग जाओ प्राइवेट कॉलेज में। उनको क्या 3-4 लाख रुपए ले लेना है 4 साल में। तो ये होड़ लगी थी उस समय पर। लेकिन मैंने ग्रेजुएशन किया, बीएससी किया, डीएड किया, एमएससी कर रखा है, तो मैं उस फील्ड में जाना ही नहीं चाहा। नहीं आज वहां होता तो क्या मैं पढ़ा पाता, मेरे पास साइड ऑप्शन होते नहीं होते। तो ऐसे आपके भी जीवन में आपको क्या पसंद है वो आपके ऊपर निर्भर करता है। जीवन में कोई कितना भी समझा दे, लेकिन ये खुद का मोटिवेशन खुद से ही आता है। ठीक है बच्चों, तो आज के लिए फिलहाल अभी इतना ही। और जिस पर, जिस भी टॉपिक पर आपको वीडियो चाहिए तो आप बताना जरूर, वीडियो जरूर लाऊंगा। फिलहाल अभी के लिए तो इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।